ऐसे कार्यक्रम में प्रथा होती है कि कोई भी काम पूरा होने के बाद उनका सबका अभिनंदन और शुभेच्छाएं देने की प्रथा है, पर मुझे संकोच हो रहा है कि मैं आपका अभिनंदन कैसे करूं, क्योंकि 2008 में तय हुआ था कि इस प्रकार से building बनेगी। 2011 में इसको tender award हुआ और ये दो ढाई सौ करोड़ का काम 9 साल के बाद आज पूरा हुआ। इस काम को पूरा देखने के लिए 2 सरकारें और 8 चेयरमैन लगे और उसके बाद में ये काम आज पूरा हुआ है। तो वर्तमान चेयरमैन और मेंबर बेचारे, उनका कोई इसके साथ संबंध नहीं है, पर जिन महान हस्तियों ने 2011 से लेकर 2011 से लेकर 2020 तक इस पे काम किया है, उनके संभव हुआ तो चेयरमैन साहब उन सब CGM और GM इनके फोटो एक बार इस ऑफिस में जरूर लगा देना कि जिन्होंने 9 साल इस काम को केवल निर्णय न करने के कारण देरी की और इसके लिए उन्होंने जो 9 साल की देरी की, कम से कम उनका इतिहास भी सामने आए। आप और हम गौरव से कहते हैं कि दिल्ली मुंबई हाईवे अब हम 2 साल में पूरा करेंगे एक अस्सी हजार एक लाख करोड़ का। तो 1 लाख करोड़ के काम के लिए हमने 3 साल साढ़े तीन साल अगर लगेंगे और ये 200 करोड़ के काम के लिए हमने ग्यारह दस साल लगाए, तो ये कहीं ना कहीं अभिनंदन करने वाली बात तो नहीं है। मैं आपके लिए तो कुछ कहूँगा नहीं, पर मुझे इस बात की शर्म आती है, इतना आपके सामने जरूर कहूँगा। आपको संभव हुआ तो ये बात कही जाएगी, क्योंकि मैंने इसके लिए 2-3-4 मीटिंगें ली थी। ये जब काम फंसा हुआ था तो मुझे भी काफ़ी जानकारी है और अभी सरकारी पद्धति के अनुसार कॉन्ट्रैक्टर पर ब्लेम डालकर वो NCLT में गया और NCLT में जाने के कारण ये हुआ धीरे, ऐसे करके एक रिकॉर्ड तैयार किया जाएगा। पर इसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि जो विकृत विचार रखने वाले लोग हैं, जिन्होंने NHAI में निर्णय नहीं करना और निर्णय करना तो काम करने के बजाय कॉम्प्लिकेशंस पैदा करना, तो ये भी तेरह-तेरह साल से 12 साल से चिपके हुए हैं। और मालूम नहीं जो भी चेयरमैन और <laughs> मेंबर आता है उसके गाइड एंड फिलोसोफर वही लोग बनते हैं जो पूरी तरह से निगेटिव है और विकृत है। उनकी ऑनेस्टी और इंटीग्रिटी के बारे में डाउट नहीं है, पर उनकी विचारधारा टोटली विष कन्या जैसी है। और ऐसे विकृत लोगों को आज भी गाइड एंड फिलोसोफर के रूप में ऊपर से लेकर नीचे तक सभी लोग क्यों यूज करते हैं, इसका मेरे मन में बड़ा आश्चर्य लगता है।
और ये CGM और GM के आपकी जो परंपरा है वो कितनी निकम्मी है, कितनी नालायक है, इसका उदाहरण ये building के डिले में हुआ है। तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि कम से कम अब आज building पूरी हुई है तो ये 11 साल में जिन्होंने हैंडल किया उसने कितने कितने साल डिसीजंस नहीं लिए, कैसे रोक के रखा, इसका एक रिसर्च पेपर जरूर तैयार करिए। मैंने बहुत बार आपको कहा था कि NHAI को रिफॉर्म करना चाहिए। आपकी जो रिक्रूटमेंट है, जो अधिकारी आप लेते हैं, वही basic raw material सबसे खराब है। आपको जो फ्रेश IIT के अच्छे अच्छे इंजीनियर्स आते हैं उनको हम रख नहीं पाते, वो चले जाते हैं और प्राइवेट सेक्टर में बड़े बड़े पोस्ट पर चला जाता है। और जो स्टेट गवर्नमेंट में काम करने के लायक नहीं होते, ऐसे लोगों की बड़ी मालिका NHAI में भर भर के हमने उनको प्रमोट करके CGM और जनरल मैनेजर बनाते हैं। और आपने अच्छा हुआ कार्रवाई की बीच में कॉन्ट्रैक्टर और इनके ऊपर, पर जिनके डिजाइन्स गलत हुए, जो कंपनियां अच्छी काम नहीं करती, जो इंडिपेंडेंट इंजीनियर अच्छे काम नहीं करते, जो CGM और GM अच्छे काम नहीं करते, जो RO अच्छे काम नहीं करते, जो PD अच्छे काम नहीं करते, उनके लिए अभी तक मेरे कान पर कभी नहीं आया कोई कार्रवाई हुई। और ये जो CGM है जिनके भरोसे मेंबर NHAI काम करते हैं, अभी तो मुझे पता चलता है कि बे मेंबर को पता ही नहीं है कि कहाँ क्या हो रहा है। वो अनेक इमरजेंसी मैटर तक भी मेंबर को नहीं बताते हैं। और इसलिए ये जिस प्रकार से एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने के बारे में बीच में हम सब लोगों ने सोचा था, इतना अच्छा काम इस ऑर्गेनाइजेशन का मार्केट में नाम है, फाइनेंशियल मार्केट में क्रेडिट है, इसके बाद में भी आज परफॉर्मेंस के आधार पर हम अपने बॉटल नेक्स को ढूंढने में असफल रहे। इसके बारे में बहुत सी कमेटियां बनी, उनके रिपोर्ट आए, पर ये NHAI के ये अकार्यक्षम, भ्रष्ट और निकम्मे लोग इतने पावरफुल हैं कि मिनिस्ट्री ने कहने के बाद में भी वो अपने निर्णय गलत करते हैं। अभी एक अच्छा आया है एक कंपनी का, सुप्रीम कोर्ट का निर्णय, अपना हाई कोर्ट का निर्णय आया है कि जो 475 में हमने, मैंने और उस समय के सेक्रेटरी ने कहा था कि इसको सेटल कर दो, वो 1300 और 1400 करोड़ का उसके उसके ऊपर क्लेम मंजूर हुआ है। अब तो वो 375 में करने वाला नहीं है। तो ये बताने के बाद में भी नहीं किया गया। मैंने बीच में कहा था ILFS की टनल जो थी कि उसको ILFS के रेट में उसी कॉन्ट्रैक्टर से आगे कर लेंगे, तो नहीं सुना।
फिर उसका नया tender निकाला और 400 करोड़ रुपए उसी कॉन्ट्रैक्टर ने ज़्यादा भर के वो काम लिया और उसने प्रॉफिट कमाया। तो NHAI में हम लोग करोड़ों रुपए ऐसे ये अकार्यक्षम, भले उनकी इंटीग्रिटी अच्छी हो पर नकारात्मकता और सीजीएम और जनरल मैनेजर के जो कमेटियां आपने बनाई है, ये कमेटी का तो कभी एक भी निर्णय नहीं करती है कमेटियां, ये केवल निगेटिविटी लालकर और कानून डाल डाल के एक एक प्रोजेक्ट को बहकाने का काम करती है। ऐसे नॉन इफिशिएंट और non-performing asset vermiculture करने के भी लायक नहीं है, उनको बड़े प्रिजर्व कर करके प्रोटेक्ट कर करके उनको बढ़ाया जाता है। लीना नंदन जी आई थी तब NHAI को रिफॉर्म करने के लिए आया था, कमेटी बनी थी, एक मलेशिया की कमेटी बनी थी, मैंने रिपोर्ट बनाया पर कुछ काम नहीं किया गया। और मुझे लगता है इस बात का दुख है कि इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को इस प्रकार से कोई निगेटिविटी रखने वाले लोग हावी होकर जो मिनिस्ट्री की भी बात न सुनते हुए कर रहे हैं। मुझे तो मेरा तो नाम हो गया है, चाहे NHAI के कारण हुआ, मिनिस्ट्री के कारण हुआ, मैं तो वर्ल्ड में बन गया मेरा ब्रांड। अब मुझे रोड कितने किलोमीटर बनना है उससे ज़्यादा ये है काम करने वाले कितने लोगों को टर्मिनेट, सस्पेंशन, उनके सीआर खराब किए मैंने और कितने लोगों को यहाँ से हकाला, ये अब मेरे जीवन का टारगेट है। और मैं मिनिस्टर की पावर को भी जानता हूँ। मेरा दुर्भाग्य ये है कि मेरा स्वभाव बहुत सहृदयी, संवेदनशील और लोगों का बुरा करने का नहीं है, और इसलिए जब भी मौका आता है तो मैं फिर से उसको भूल जाता हूँ या मैं टाल देता हूँ। पर अब मुझे लगता है कि अब इनकी धुलाई करने में कोई दूसरा पर्याय नहीं है। मुझे मैं क्षमा मांगता हूँ चेयरमैन साहब की और अभी आज के मेंबर की, क्योंकि वो उस समय थे ही नहीं तो मेरा उनके ऊपर कोई रोष नहीं है। पर जो तेरह साल से उन्नीस दस आठ से NHAI में सीजीएम जीएम करके जिन्होंने इसको हैंडल किया, कुछ तो बदल गए क्योंकि आठ चेयरमैन हो गए और अभी दो सरकारें हो गई, अब तीसरी सरकार है हमारी, यानी पाँच साल के बाद हम रिपीट हो गए। तो हमको ये building देखने के लिए दस साल लगे, तो मैं क्या आपका अभिनंदन करूं? तो अभिनंदन करने के लिए भी मुझे शर्म आती है। तो ये मैं अपने शर्म पर बात कर रहा हूं, मैं आपको तो कुछ कह नहीं सकता क्योंकि वो ठीक नहीं होगा। और अभी भी NHAI की इस सब डिलेज का जब तक अध्ययन नहीं होगा और अध्ययन होने के बाद जब तक इस बात का पता नहीं चलेगा कि इसमें क्या प्रॉब्लम्स है, क्या बॉटलनेक्स है, क्यों ये नहीं हुआ, इसके ऊपर अगर आप जब तक निर्णय नहीं करोगे और वही वही लोग बैठ के वही करेंगे, तो मुझे लगता है कि ये देश के लिए अच्छा नहीं है।
हम लोग एक बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है और हमारे ऑर्गेनाइजेशन में गधे और घोड़े बराबर हम लोग ट्रीट करते हैं। हमें भी देखना होगा कि हमारे काम के घोड़े कौन से हैं और गधे कौन से हैं। जो काम के नहीं है उनको दूसरे डिपार्टमेंट में जाने दो। सरकार में ऐसे लोगों को आखिरी तक प्रमोशन भी मिलता है और हमारे जैसे उदार लोग उनको 10 में से 9, 10-10 मार्क्स सीआर देते हैं और वो जाएंगे जहां जाना है जाने दो उनको, पर कम से कम अपने NHAI को इससे सुधारो।